Hi guys welcome back to our channel crunch baby कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो मैं अपना वीडियो बनाने के लिए बैठ गई हूँ। ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है कैल्शियम डस्ट की। उन्होंने बोला था कि वॉशिंग वाली वीडियो भी डालिएगा। तो मैंने देखिए बाउल में पानी ले लिया है और ये रहा मेरा स्टॉक। आपको लग रहा होगा बहुत ज़्यादा है बट इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है, वो कम कम में ही बहुत ज़्यादा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो मैं आपसे बातें भी करती रहूँगी और अपना वॉश भी करती रहूँगी। तो सबसे पहले मैं क्ले बाउल, ये क्ले पॉट है, इसको अच्छे से वॉश कर लेती हूँ। आज मेरी हेल्प करने के लिए कोई नहीं है क्योंकि मम्मी स्कूल गई हैं और भाई है नहीं, छोटा वाला वो भी स्कूल गया है तो मुझे ही मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसे रहते हैं तो कैमरा वो पकड़ लेते हैं और मैं वॉश कर लेती हूँ। धुलने के बाद इसकी जो आवाज़ आती है ना और इसकी स्मेल बहुत अमेजिंग आती है, बहुत ज़्यादा। आज ये पता है पानी बहुत गंदा निकलेगा क्योंकि अभी बारिश हो रही थी तो ये बारिश में ही रखा हुआ था तो इसका ना पानी भी गंदा हो जाएगा। आप देखो, गंदा निकल रहा है इसमें से बहुत सारा। और इसको मैं धूप में भी सुखा दूँगी तो ये देखिए अच्छे से साफ़ हो गया है। ये वाले पॉट्स जो होते हैं ना, इसमें एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या होती है, ये रेड होते हैं तो इसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये हार्ड है कि सॉफ्ट है। बट मैं तो चेक करके लेके आई थी, बट देखिए क्या होता है। अब इसको जब मैं क्रंच करूँगी तभी ये पता चल पाएगा। तो मेरा स्टॉक थोड़ा ज़्यादा है तो हो सकता है इसमें वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, तो वीडियो को प्लीज़ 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 पूरा देखिएगा, स्किप मत किया करिए। तो ये देखिए, ये दोनों अच्छे से बाउल देखने में कलर देखिए इसका कितना प्यारा लग रहा है, कितना। और इसमें की जो स्मेल आ रही है ना, सौंधी सौंधी, विच इज़ लाइक अमेजिंग. और ये मेरा फेवरेट, आप सबका भी अब फेवरेट हो चुका है। ये मैंने बहुत सारे कमेंट पढ़े हैं कि दी आप इसका क्रंच करो, इसका क्रंच करो। इसका पता है साउंड और इसका टेस्ट बहुत, ये बहुत सॉफ्ट है, पता नहीं ये किस चीज़ से बनाते हैं, आई डोंट नो, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा। ओह शिट, पानी ही गिर गया, कोई बात नहीं, एक हाथ से करने में दिक्कत ही होती है। देखिए कितना गंदा निकल रहा है, ये पता है बारिश में रखा हुआ था, दैट्स वाई ये गंदा बहुत निकल रहा है। और इसको आप, एक चीज़ है, ये पॉट जो होते हैं ना, इसको आप जितनी देर आप पानी में रख दोगे ना, दो सेकंड भी आप पानी में रख दोगे तो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, दो सेकंड में। मतलब आपने इधर धोया और उसके बाद आप क्रंच करने बैठोगे ना, देखिए मैंने साफ़ कर दिया अच्छे से।
इसका कलर ये रेड भी होगा ना तो भी ये देखिए पानी कितना गंदा हो चुका है तो इसको मैं साफ़ कर लेती हूँ तो इसको और धो लेती हूँ, इसको एक बार और धोऊँगी सो that ये थोड़ा सा साफ़ हो जाए बिकॉज़ अभी मैं गंदे पानी से, ये बारिश में रखा हुआ था इसलिए और गंदा लग रहा होगा आप लोगों को। एंड साउंड सुनिए आप, अगर आ रही हो, जो करके आती ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। पहले मैं बहुत करती थी लाइक कुल्हड़ वगैरह होते थे ना, उसमें अगर दूध वगैरह पीती थी मैं कभी भी तो वो बहुत अच्छा साउंड आता था, मुझे बहुत अच्छा लगता था। ओहो, अकेले से मेहनत होती नहीं है, पता नहीं क्यों। देखिए, अब इसको मैं एक पानी से और वॉश करूँगी, ये थोड़ा सा गंदा लग रहा है मुझे और। देखिए, ये अच्छे से साफ़ कर लिया मैंने, लेकिन एक वॉश और करूँगी ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। ये देखिए, इसके कलर, मुझे इसका कलर बहुत प्यारा लगता है। I just love this colour. और इसका लाइक मैंने मतलब जो क्लेज़ होते हैं हम लोगों के यहाँ के, कानपुर के क्ले बहुत सॉफ्ट होते हैं। लाइक आप लोगों को मैंने मतलब काफ़ी कमेंट आते हैं, दी आप ऑफलाइन लेते हो तो ये इतना सॉफ्ट कैसे मिल जाता है। तो डियर पता है ट्रिक होते हैं ख़रीदने के। आप जब भी क्ले लेने जाओ कहीं पर भी मार्केट में, जो खाते हैं नॉन फॉर दैट जिनको खाना भी नहीं पसंद है वो देख करके सेटिस्फेक्शन ले सकते हैं, उनको खाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, जो अगर खाते हैं, मैं उनके लिए बोल रही हूँ फ़िलहाल, तो जो खाते हैं उनको <laughs> उनके लिए ही है ये स्पेशली वीडियो। तो उनको क्या है ना, उनको ये चेक करना पड़ेगा। मैं पहले पानी चेंज कर देती हूँ। तो मैंने मैंने पानी चेंज कर लिया और इसे मैं बाद में धोऊंगी, क्योंकि अगर मैं इसमें डायरेक्ट फिर से धोऊंगी तो ये गंदा हो जाएगा। और नाउ अब ये ये तो साफ़ था। होता क्या है ना, आप लोग जब क्ले ख़रीदने जाओ, डेफिनेटली हम लोग भी ऐसे ले लेते हैं। कोई कोई होता क्या है इसमें, एक प्रॉब्लम इसमें ये हो जाती है कि जब आप क्ले लेते हो ना, तो वो अगर वाइट भी होता है, लाइक वाइट क्या मतलब उसमें रेडनेस बिल्कुल भी नहीं होगी, तो भी वो कभी-कभी हार्ड निकल जाता है। जैसे कल मैंने एक दिया क्रंच किया था, इट वॉज़ उसमें एक भी जगह रेडनेस नहीं थी, बट वो हार्ड था। मैं कोशिश करती हूँ मैं आवाज़ साउंड चेक करूँ, बट कल बारिश की वजह से वो दिए भीगे हुए थे, जिसमें वो कलर मुझे समझ नहीं आ रहा था। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया, ये बहुत, और इसमें साउंड अभी भी आ रहा है। देखिए मैंने सारे धो दिए, ठीक है। तो मुझे क्या होता है ना, लाइक जब मैं क्ले लेने जाती हूँ तो मैं मोस्टली हमेशा ये याद रखती हूँ कि मुझे कौन से क्ले लेने हैं, ठीक है। मैं हमेशा ये ध्यान रखती हूँ कि मुझे क्ले कैसे लेने हैं। हमेशा आप देखो क्ले का इसमें कहीं भी रेडनेस आपको नहीं दिखेगी, विच इज़ अ पार्ट कि ये होते हैं बहुत सॉफ्ट।
ये कुल्हड़ तो यहाँ पर सॉफ्ट मिलते ही। आप किसी भी शॉप का कुल्हड़, अगर आप कानपुर आते हो या कानपुर में जो रहते हैं दे नो कि अगर आप कानपुर के कुल्हड़ ट्राई करते हो ना दे आर अमेजिंग लाइक कोई भी अगर वो रेड भी होगा ना तो वो थोड़ा बहुत सॉफ्ट होगा। उसमें रेडनेस में भी सॉफ्ट होते हैं लाइक बहुत ज़्यादा वैसे नहीं होते हैं। बट ये जो दिए वगैरह होते हैं ना, उनमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। और ये गंदे भी नहीं है, ये साफ़ है। इनको अच्छे से वॉश करो और इनकी स्मेल, आप स्मेल ट्राई करो इसकी। आप खाओ मत, लेकिन जब मैं पता है कहीं बाहर जाती हूँ ना, लाइक जैसे मैं, मेरे को चाय का बहुत शौक़ है, बहुत ज़्यादा, लाइक I मैं रह ही रह सकती हूँ उसके बिना। तो अभी मैंने बीच में छोड़ दी थी, बट मैंने फिर ट्राई कर ली। तो चाय जब मैं पीती हूँ ना तो उसका ये देखिए छोटे, ये देखिए कहीं से भी आपको रेड नहीं दिखेंगे, कहीं से भी। बट ये जो क्ले होते हैं ना, ये थोड़े जैसे वो होता है रेत, तो इसमें थोड़ी बालू भी मिलाई जाती है। इन क्लेज में ये सॉफ्ट इसलिए होते हैं, इनमें थोड़ी सी बालू, इसलिए हम, मैं पता है इसलिए और ज़्यादा इसे स्वेलो नहीं करती हूँ, क्योंकि बालू आप में क्या होती है ना, जो आपकी बॉडी में जाएगी तो वो जम जाएगी, तो मैं स्वेलो बिल्कुल नहीं करती हूँ। ये रीज़न है इसलिए मैं स्वेलो नहीं कर, आप लोगों को रीज़न मैं इसलिए बता देती हूँ क्योंकि यहाँ के क्ले में थोड़ी बहुत बालू मिली होती है, ताकि ये और सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा अर्दी लगते हैं। इसमें क्ले वगैरह देखो, आप अगर देखोगे ना इसमें शाइन होगी एक, ये देखिए शाइन है, ये बालू होती है जिसकी वजह से ये शाइन आती है। तो इस वजह से ये सॉफ्ट भी होते हैं और इनकी स्मेल भी बहुत अच्छी लगती है और ये थोड़े हार्मफुल भी होते हैं। डजेंट मैटर, हार्मफुल होते हैं, I know it, but क्या करूँ, आदत से मजबूर हूँ, खाना ही रहता है। देखिए आप कलर देखो, इसमें स्मेल इतनी ज़्यादा अच्छी आ रही है ना, बहुत अच्छी आ रही है। मेरे पास स्टॉक कुछ ज़्यादा ही हो गया, मैं धुल ही नहीं पा रही हूँ इतनी देर में। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी जाएगी क्योंकि मेरा स्टॉक ही इतना ज़्यादा हो चुका है ना, मैं क्या बताऊँ। और लास्ट टाइम में ही मेरी रिंग लाइट ख़राब हो गई। देखिए आपको कितना गंदा निकल रहा है, क्योंकि ये रखे होते हैं ना, तो इसलिए इसमें गंदा निकल रहा है थोड़ा सा। बारिश में सब जगह के क्ले गंदे ही हो जाते हैं, क्या करूँ, वो खुले ही रखते हैं ना इसलिए।
देखिए, अभी मुझे फिर से पानी चेंज करना पड़ेगा बिकॉज़ ये थोड़ा सा गंदा हो जाएगा अभी, क्योंकि ये दिए बहुत गंदे थे उस टाइम मैंने ले लिए थे जल्दी जल्दी में। और जो मैं भैया से परचेज़ करती हूँ जिनसे मैंने उनसे एक्चुअली में पूछा था क्या वो मेरे लिए जो ऑनलाइन वाले क्लेज़ होते हैं वो बना देंगे क्या, बिकॉज़ मेरे को बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि दी आप ये भेज दीजिए। मैं इसलिए ये पार्सल नहीं कर सकती बिकॉज़ ये होते सॉफ्ट हैं। I don't know किसकी बॉडी में कैसे रिएक्ट। देखिए क्ले खाना नॉर्मली जितनी भी गर्ल्स होंगी ना, दे नो इट कि वो क्ले खाती होंगी, ठीक है। बहुत सारी लड़कियाँ नहीं खाती हैं बट हाँ मैक्सिमम खाती हैं, ठीक है। उनको ये सौंधापन अच्छा लगता है, ठीक है। तो मुझे नहीं पता हर बॉडी में अलग अलग रिएक्ट, ये कुछ ज़्यादा ही काला है, I don't know मैं ये इसे खा पाऊँगी कि नहीं, ये बहुत ज़्यादा जला हुआ है। और मुझे इसका टेस्ट, मैंने सोचा था कि इसका टेस्ट अच्छा लगेगा बट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। स्मोकी बिल्कुल नहीं पसंद आ रहे हैं मुझे, मतलब मैंने टेस्ट भी किया था एक बारी तो मुझे टेस्ट इसका बिल्कुल पसंद नहीं आया था, मुझे हाफ बेक्ड ही पसंद आ रहे हैं। तो वो होता क्या है ना कि आपकी बॉडी में अलग अलग रिएक्ट करता है, ठीक है। अगर आप स्वेलो नहीं भी कर रहे हो तो भी अब किसी को रिएक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो मुझे डर लगता है कि मैं भेज दूँ और पता चले उन्हें कोई दिक्कत हो जाए, तो मैं नहीं ऐसा चाहती हूँ क्योंकि आ, मेरी वजह से किसी को प्रॉब्लम हो, आई डोंट थिंक कि मैं ये काम करूँगी। तो मैंने उनसे पूछा था कि अगर वो लाइक, मैंने इसको ऐसे पकड़ा है, पीछे से पानी इतना अच्छा आ रहा है, ऐसे बहुत अच्छी स्मेल और बहुत अच्छा इसकी स्मेल बहुत अच्छी आ रही है। तो मैं सोचती हूँ ना कि मैंने उनसे पूछा कि आप ऐसे क्ले मेरे लिए बना दोगे, मैंने उन्हें वीडियोस भी दिखाई थी डिज़ायर मटकी कि ऐसे मुझे क्ले चाहिए डिफरेंट डिफरेंट शेप में, डिफरेंट डिफरेंट क्लेज में, और अगर आप मेरे लिए कर सको तो ही सेड कि दी मेरा ये काम हो जाए, मतलब अभी फेस्टिवल चल रहे हैं, छठ वगैरह आएगी, जो भी आता हो तो वो सब आएगा, तो उसमें फेस्टिवल में वो काम लेने से मना कर देते क्योंकि उन्हें रोज़ का भी काम करना है, वो मेरे ही ऑर्डर्स नहीं लेते रहेंगे और मेरा ऑर्डर मतलब अभी जाए या ना जाए, कोई परचेज़ करे कि ना करे। तो मैंने भी बोल दिया कि ठीक है जब आप फ्री हो जाइएगा। तो मैंने उनसे बोला था कि आप थ्री या फोर के जी आप बना करके मुझे दो, मेरे को जैसा रिस्पॉन्स मिलेगा मैं आपको वैसा बताऊंगी, और अगर थ्री या फोर क्ले कोई फोर के जी क्ले कोई नहीं लेगा तो मैं खुद ही अपना यूज़ कर लूँगी। तो मैंने इस बेसिस पे ज़्यादा नहीं बोला था उनसे कि मैं अभी स्टार्टिंग में इतना ही करूँगी। अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो, तो मैं उनसे और मतलब उनसे बात कर लूँगी, क्योंकि ज़्यादा दूर से क्ले ऑर्डर करना वो टूटे हुए आएँगे और मैं उसे मतलब सेल नहीं कर सकती, ठीक है, जो इसका वीडियोस बनाते हैं। तो मैं उसको सेल नहीं कर पाऊँगी क्योंकि उन्हें अच्छा स्टॉक चाहिए और मैं ही टूटा टूटा लूँगी तो मैं उसे बेचूँगी क्या? फ़र्स्ट थिंग ये होती है। तो मैंने मैंने यही सोचा कि मैं अपने यहीं एरिया में ही बात करके देखती हूँ, शायद मुझे मिल जाए ऐसा कोई जो ये काम कर ले। तो उन्होंने बोला था कि ठीक है, मैं आपको बता दूँगा। मैं उनसे कांटेक्ट नंबर भी ले आई थी। और देखिए, अगर वो मुझे जल्दी, जितनी जल्दी इन्फॉर्म करेंगे तब मैं वीडियो डालूँगी कि हाँ उन्होंने हाँ बोल दिया है स्टॉक के लिए। तो आप लोग मुझे कमेंट करके आप मुझसे परचेज़ कर सकते हो। जैसा होगा मैं खुद बता दूँगी आपको, ठीक है। तो मैं जल्दी ही अपना ये भी स्टार्ट कर दूँगी धीरे से, सो that आप लोगों, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आते हैं कि आप ऐसे क्ले सेल करना स्टार्ट कर दो, आपका अच्छा चलेगा। मुझे अच्छा नहीं चलाना है, बट हाँ मैं सोच रही थी कि मैं चालू करूँ, because मुझे ये रहता है ना कि हो जाएगा तो ठीक है, अगर लोग मांग रहे हैं डिमांड। हाँ, ये दिए हुए मुझे पूरा ट्रस्ट है, ये हाफ बेक्ड होते हैं और इनमें बिल्कुल ग्रेटिनेस नहीं होती है। ये बहुत अमेजिंग और इसका टेस्ट भी, आप लोगों को ये ऑर्डर करना है तो मैं ये ज़रूर दे सकती हूँ आपको, क्योंकि ये मेरे आ, मतलब जिनसे मैं लेती हूँ तो वो हाफ बेक्ड ही बनाती हैं। इसमें कोई भी ग्रेटनेस आप देख सकते हो, कोई भी ग्रेटनेस और कुछ भी नहीं होता और आप इसे ईजिली क्रंच कर सकते हो। लाइक आपके दांतों को भी हार्म नहीं करेगा, क्योंकि मैं अपने दांतों को लेकर के पर्टिकुलर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हूँ, क्योंकि मेरे दांतों में बहुत जल्दी प्रॉब्लम हो जाता है, तो मैं इतना हार्ड क्रंच नहीं करती हूँ बिकॉज़ मेरे से होगा ही नहीं तो मैं करूँगी क्या। और इसकी थिकनेस भी ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा थिन है, ये देखिए थिकनेस बहुत है इसकी। तो ये दिए, अगर आप ये दिए सॉसर, ये क्ले पॉट्स इनकी बोलोगे तो मैं दे सकती हूँ, बिकॉज़ ये सॉफ्ट होते हैं। जिनका मैं क्रंच करती हूँ, गुल्लक वगैरह इन सब का मैं नहीं बता सकती क्योंकि गुल्लक तो मुझे खुद नहीं सॉफ्ट मिलते हैं, तो मैं हार्ड वो कहाँ से बताऊँगी आपको, और ना ही यहाँ बनते हैं। और बनते हैं लेकिन वो मुझे कच्चे देने को तैयार है, लेकिन हाफ बेक्ड देने को तैयार नहीं है। मैंने उनसे बोला था कि आप हाफ बेक्ड, तो उन्होंने बोला कि दी ये पूरा ही पकता है, बिकॉज़ एक एक हम निकाल करके नहीं रख सकते, अगर ऑर्डर वगैरह जाएगा तो भले ही मैं कर सकता हूँ। और मैं पर्टिकुलर एक इंसान के लिए कौन ही ऑर्डर करेगा, मतलब कौन इतना सारा बनाएगा, कौन इतनी मेहनत करेगा, उनका रोज़ का व्यापार चल ही रहा है। तो जब मुझे ज़्यादा अगर कमेंट आएंगे तो मैं इस चीज़ का सेल कर सकती हूँ, आप लोगों को इसको मैं दे सकती हूँ, आप इसका ऑनलाइन मेरे को बता सकते हो, मैं इसे भेज सकती हूँ।
ठीक है गाइज़ तो आप लोग इसके लिए कमेंट करिएगा कि अगर मुझे ये चाहिए ये चाहिए, जो स्टॉक मेरे पास होंगे और आप लोग टेस्ट करके खुद ही बताइएगा मुझे कि हमारे यहाँ के जो स्टॉक है ना मतलब कानपुर के क्ले वैसे भी बेस्ट होते हैं, वो चाहे वो कुल्हड़ हों, चाहे वो दिए हों, चाहे वो छोटी वाली सॉसर हो, ये बाउल हो, इनका टेस्ट अमेजिंग है, अमेजिंग। तो अगर आप लोगों को सही लगे तो आप लोग इसका ऑर्डर मुझे दे सकते हो, मैं इसको आपको सेल कर सकती हूँ। दीवाने हम नहीं होते, दीवानी रातें आती हैं, मोहब्बत की नहीं जाती, मोहब्बत आजमाती, किसी की यादों में, किसी के ख्वाबों में। इसके आगे मुझे नहीं आता। मैं सोच रही हूँ, मैं बोर हो रही थी, इसीलिए मैंने सोचा आप लोग बोर ना हो तो मैं आपको सॉन्ग ही सुना दूँ, वीडियो भी हो जाएगा और सॉन्ग भी हो जाएगा। मेरी ज़िंदगी सवारी मुझको गले लगा के बैठा दिया फलक पे, मुझे खाक से उठा के, यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। मैं इसकी स्मेल में खो गई हूँ, बहुत अच्छी स्मेल आ रही है, बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। मैं आप लोगों को बता नहीं सकती, मतलब ये बताए धुलते जाओ ऐसे लगता है खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ। ये मेरा पुराना और नया स्टॉक है, अभी मैं आपको दिखाती भी हूँ। मेरे पास कुछ ज़्यादा ही हो गया है, वो ज़्यादा नहीं हो गया, मतलब मैं बनाना, मैं अभी पता है वीडियो इसलिए ज़्यादा नहीं डाल पाती हूँ क्योंकि मुझे नहीं टाइम मिल पाता है। मैं कभी बाहर चली जाती हूँ, मुझे कभी कहीं जाना पड़ जाता है। कल भी वीडियो मैंने रात में पोस्ट करी थी, कुछ ज़्यादा ही टाइम हो गया था क्योंकि मैं बाहर गई हुई थी। फिर मैंने, आप सोचो मेरे को कितनी मेहनत लगती है, मैंने ये सोचा था कि मैं दिन में बना लूँगी, बट मैं थी ही नहीं दिन में। मैं बाहर से आई थक के, देन उसके बाद मैंने वीडियो बनाई, उसके बाद मैंने पोस्ट किया। पोस्ट करने में बहुत टाइम लग जाता है।
उसके बाद मैंने पोस्ट किया देन उसके बाद मतलब उस वीडियो में इतना ज़्यादा ख़ास मुझे आ, मतलब आप लोग बहुत प्यार देते हो मुझे पता है मेरी वीडियोस इतनी कम टाइम में इतना सारा प्यार मिलना विच इज़ इनक्रेडिबल एक मंथ में नहीं हो मतलब मुझे एक मंथ हो गया है हाँ हो गया आप आवाज़ सुनो इसकी। मुझे बहुत अच्छी लगती है ये स्मेल और ये आवाज़। तो एक महीने में आप लोगों ने मुझे इतना ऊपर तक लाए हो, आप इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया है आपने। तो प्लीज़ प्लीज़ आगे भी ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा, कोई ये मत सोचिएगा कि ऐसा कुछ भी। तो आप लोग प्लीज़ ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा और मेरी वीडियोस आती रहेंगी अच्छी अच्छी। मैं कोशिश करूँगी सब कुछ ट्राई करने का। ये मेरा बड़ा ग्लास देखे रह गया, इसको मैं फिर वॉश कर दे रही हूँ। इसको मैं जितनी बार वॉश करूँ उतनी ही बार कम लगता है। हाँ। देखिए बाहर कृष्ण जी का भजन भी चल रहा है, अगर आपको आवाज़ आ रही हो ढोलक की। तो ये मेरे पास कुछ ब्रोकन है, इसे भी मैं धो लेती हूँ क्योंकि ये भी गंदे हैं। ये उन्होंने फ्री में दिया था, फ्री ऑफ कॉस्ट। ये भी पता है इसका टेस्ट भी बहुत, मैंने थोड़ा सा टेस्ट किया था। देखिए मैं बेस पार्ट पता है सबके इकट्ठे कर रही हूँ। अभी मैं आपको बेस पार्ट भी दिखाऊंगी कि मेरे पास किसके किसके। देखिए ये जो कल था उसका ये बेस पार्ट है। ये देखिए दिए का बेस पार्ट। मैं एक वीडियो प्रॉपर बेस पार्ट पे ही बनाऊंगी, तो मैं जितने बेस पार्ट इकट्ठे करके रख सकती हूँ मैं उतने बेस पार्ट इकट्ठे करूँगी और उसे पेस्ट के साथ या रैंडम जैसे भी मन होगा मैं वैसे क्रंच करूँगी। आई थिंक ख़त्म, बस। ये देखिए ये जो गुल्लक है अभी जिसका मैं क्रंच करूँगी उसका अपर पार्ट टूट गया था। अभी मैंने उसे मतलब तीन चार घंटे से रख दिया था, तो ये इसका बेस पार्ट रखा रखा टूट गया था। तो इसका बेस पार्ट का मैं बाद में क्रंच करूँगी। और ये देखिए कुछ क्लेज यहाँ पे भी रखे हैं, तो उनका मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगी। और मैंने उसे भिगो करके रख दिया है। ये देखिए ये गुल्लक एक था जो क्या कहते लाइक हार्ड निकल गया, मैंने इसे तोड़ा। नया वाला जो मैं लाई थी वो हार्ड निकल गया, तो मैं उसका अब क्रंच नहीं करूँगी। हार्ड क्रंच मुझसे नहीं हो पाता है, सॉरी।
सब कहते हैं आप ऐसा क्रंच करो जो सेटिस्फैक्शन के लिए मैं अपने दांत नहीं तोड़वा सकती, सॉरी। ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा। कोई भी क्रिएटर होगा किसी की सेटिस्फैक्शन के लिए, स्पेशली मैं, मुझे नहीं पता, आप कुछ भी कह सकते हो, मैं किसी और के सेटिस्फैक्शन के लिए अपने दांत क्यों, आपको वीडियोस अच्छी मिल रही हैं I know it but ये सेटिस्फैक्शन कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं ऐसे हार्ड क्रंच करिए। डियर मेरे दांतों में है प्रॉब्लम तो मैं हार्ड क्रंच करने में मुझे देखिए मेरे पास कितने गुल्लक रखे हैं बट ये सारे ही हार्ड हैं। हैं मेरे पास बहुत सारे, लेकिन ये हार्ड हैं तो मैं कैसे ही क्रंच करूँ? या तो इसका पाउडर बनेगा या कुछ बना करके मैं तब इसको क्रंच करूँगी। देखिए है मेरे पास गुल्लक तीन चार, मेरे पास एक और गुल्लक रखा हुआ अभी मैं आपको दिखाती हूँ मेरे पास हार्ड स्टॉक क्या क्या रखा है। कुछ लोग कहते हैं कि आप कैसे ढूंढ लेते हो, कैसे आ जाता है आपके पास। तो डियर मैं भी होता क्या है ना, मैं लाती हूँ लेकिन ज़रूरी नहीं है सारे ही सॉफ्ट निकले, कुछ हार्ड निकलते हैं। तो मैं आपको हार्ड वाला स्टॉक भी इसी में दिखा देती हूँ। अब मेरे पास ये ख़त्म हो गया है क्ले, देखिए मैंने सारे ही वॉश कर दिए हैं। और एक ये भी देखिए, ये भी देखिए बेस पार्ट है ये, ये भी दो बेस पार्ट, तीन बेस पार्ट निकल आए। अभी आपको और भी बेस पार्ट दिखाती हूँ मैं। ये देखिए ये है, ये बेस पार्ट मैं इकट्ठे कर रही हूँ। ये देखिए गुल्लक का, ये भी हार्ड गुल्लक है। देख ले गुल्लक ही इतने सारे हैं मेरे पास कि क्या बताऊँ, मेरे पैसे भी वेस्ट हो गए। बट मुझे मेरा फर्स्ट वाला गुल्लक जो वायरल हुआ है, मतलब जिसकी वीडियो बहुत आप लोगों ने जिसमें बहुत प्यार दिया, वो गुल्लक मुझे आज तक नहीं मिला। मैं वैसे ही ढूंढ रही थी कि मुझे वैसा मिल जाए, बट मुझे अनफॉर्चुनेटली मिला नहीं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो मेरे पास हार्ड स्टॉक पूरा ऐसे ही पड़ा हुआ है, जिसे मैं क्रंच करता क्या छूती तक नहीं हूँ, भी दिखाती हूँ मैं। तो देखिए ये भी है बेस पार्ट, ये मैंने छोड़ दिया था, जो वो वाला था पॉट उसका मैंने ये छोड़ दिया था। देखिए ये भी रखा हुआ है, ये भी मैं एक साथ ही वीडियो में क्रंच करूँगी। अब मैं आपको हार्ड वाला स्टॉक दिखाती हूँ जो मैं नहीं क्रंच करती हूँ। ये भी देखिए बेस पार्ट है, ये सॉफ्ट है, इसको चलिए मैं वॉश ही कर लेती हूँ। ये भी सॉफ्ट है, मतलब ये भी मैंने क्रंच किया था, ये भी सॉफ्ट था। ये देखिए मैं बेस पार्ट का इकट्ठा ही क्रंच करूँगी, दो तीन बेस पार्ट लेकर के बैठूँगी और उनका मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगी। देखिए ये गुल्लक देखिए आप, ये देखिए ये रेड है, मतलब आपको वीडियो में ओ, वीडियो में आपको दिख रहा होगा हाफ बेक्ड है, लेकिन ये थिक है, लेकिन ये रेड बहुत रेड है ये। ये देखिए मतलब आवाज़ देख रहे हैं आपकी, इसलिए मैं इसे क्रंच नहीं करती हूँ क्योंकि मेरे हाथ आ, मतलब दांतों को बहुत ज़्यादा नुकसान करेगा। ये देखिए छोटे वाले हैं, ये भी बहुत रेड है। आपको ऐसे वीडियो में दिख रहा होगा हाफ बेक्ड है, बट ये देखिए मतलब आवाज़ साउंड से ही पता चल जाएगा कि ये हाफ बेक्ड नहीं, हाफ बेक्ड बहुत जल्दी टूट जाते हैं। ये देखिए, ये देखिए आवाज़ ही इतनी बेकार है इसकी, सुनने में बहुत गंदी लगती है। तो ये मेरे पास सारे ये देखिए, ये भी रेड है, ये मतलब ये अभी तक मैंने यूज़ तक नहीं किया। ये क्ले पॉट मैं लेके आई थी, देखिए ये भी बहुत रेड है। ये आवाज़ सुन रहे हैं आप? ये आवाज़ टूट तक नहीं रहा है, ये देखिए ये देखिए, इतनी ज़ोर पटकने। तो ये होते हैं हार्ड क्ले जिनमें मैंने, और ये मेरा ऐसे ही क्रम्बल रखा हुआ है, जिसे ये क्रम्बल है और ये वेस्टेज है। बस ये देखिए, ये क्ले चिप्स हैं, लेकिन ये सब हार्ड क्ले चिप्स हैं तो मैंने क्रंच नहीं करती हूँ। इन्हें मैंने पाउडर वगैरह बनाने के लिए रख रखा है कि मैं इससे पाउडर वगैरह कुछ बना लूँगी, बट इसका पाउडर पे मतलब इसका पाउडर का भी टेस्ट नहीं अच्छा आएगा। इसको बना तो लूँ मैं, लेकिन टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा इसका। तो ये मेरे हार्ड क्ले हैं जो मेरे किसी काम के भी नहीं है ना मैं पाउडर। तो ये मेरा देखिए स्टॉक रखा हुआ है, आप देख सकते हो ये मेरा स्टॉक रखा हुआ है। ये मेरे दिए देखिए, तो मैंने इन्हें वॉश कर लिया है अच्छे से। अब मैं इसका वीडियो जल्दी बनाऊंगी। और कितने अच्छे लग रहे हैं ना, उसमें मैंने पेस्ट <laughs> वो कर लिया था। ये एक ऐसे क्ले बाउल था, उसमें देखिए मैंने स्लेट पेंसिल का पेस्ट भर लिया था। तो ये देखिए, चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, love you all and take care. और जो मेरा क्ले वाला बाउल है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ इसी वीडियो में। तो ये देखिए क्ले बाउल है मेरा, मतलब वही गुल्लक है, ये ऊपर का अपर पार्ट अभी मैंने दिखाया आपको, हट गया। ये देखिए कितना थिक है अंदर से। और इसको मैंने लगभग अभी चार या तीन या चार आर हो गए हैं, लेकिन मैं इसे अभी तीन और चार आर और रखूँगी ताकि ये थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाए, मेरे दांतों में बिल्कुल ना लगे। देन इसकी वीडियो शाम तक आ जाएगी। और अभी मैं देखती हूँ कौन सी, एक दो वीडियो आ जाएंगी क्रंच की, एक तो इसकी आएगी, एक किसी और चीज़ की आएगी, मे बी सॉसर की ही आ सकती है। तो वीडियो में बने रहिएगा, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, love you all and take care, bye bye.